तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। महागठबंधन 40 की 40 सीट bihar की लोकसभा की जीतेगी और 25 में भी 200 से ज़्यादा सीट जीतकर सरकार बनाएगी। आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी का ये निर्णय गलत साबित होगा, उनको इसका भविष्य में पछतावा होगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation में आपके साथ अब जैसे मंत्री संतोष सुमन ने अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिए। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ है RJD के प्रवक्ता मृत्युंजय जी। मृत्युंजय जी, संतोष सुमन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, क्या महागठबंधन में सब चीज ठीक है?
महागठबंधन में ऑल is well है। bihar सरकार में माननीय मंत्री श्री संतोष सुमन जी ने माननीय मंत्री पद से इस्तीफा दिया है। उन्होंने कहा है कि आदरणीय nitish kumar जी की ओर से, पार्टी की ओर से दबाव था विलय का। भाई, हम पार्टी का तो जन्म ही हुआ है जेडीयू से अलग होकर। आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी को आदरणीय nitish kumar जी ने bihar का माननीय मुख्यमंत्री बनाया था और श्री santosh suman जी RJD कोटे से एमएलसी बने थे, bihar सरकार में माननीय मंत्री थे। कई बार पूर्णिया की रैली में भी आदरणीय nitish kumar जी ने कहा था, आदरणीय मांझी जी को इधर उधर कहीं नहीं देखना है, नहीं किसी का बात सुनना है, सारी मांग nitish kumar जी उनकी पूरी करेंगे। महागठबंधन सरकार उनकी सारी मांगों को सुनेगा, उनकी सारी बातों को सुनकर उनकी मांग को पूरा करेगा। अब क्या कारण रहे, नहीं कारण रहे, ये तो आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी बताएंगे। उनका तो हम पार्टी का महागठबंधन में हो, एनडीए में हो, कई बार वो रहे हैं सभी गठबंधन में, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। महागठबंधन 40 की 40 सीट bihar की लोकसभा की जीतेगी और 25 में भी 200 से ज़्यादा सीट जीतकर सरकार बनाएगी। आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी का ये निर्णय गलत साबित होगा, उनको इसका भविष्य में पछतावा होगा। लेकिन फिर भी अब जहाँ भी जो भी निर्णय उनका होगा वो उनको मुबारक हो, वो हम लोगों के अभिभावक के समान है, इसलिए इस पर शीर्ष नेतृत्व महागठबंधन का सारी चीज़ों को देखेगा।
लेकिन लेकिन एक तरफ आप लोग विपक्ष को एकजुट करने में लगे हैं और महागठबंधन में ही एकजुटता नहीं रहा, तो क्या विपक्ष एकजुट करिएगा?
अरे महा महागठबंधन तो ऐसा एकजुट है कि पूरे देश का हवा बदल गया, भाजपा के खिलाफ हवा चल पड़ी है और भाजपा की 2024 में विदाई होगी। ये सब चीज़ों से कोई फर्क पड़ने वाला है, ये सब चलता रहता है। भाजपा चाहती है कि इसी सब तरह का खेल करके हम अपनी मजबूती दिखाएं, लेकिन जनता यहाँ कमर कस चुकी है, किसी के आने जाने से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है,
तो क्या जीतनराम मांझी जाएंगे तो आपके पार्टी को, आप लोग महागठबंधन में कुछ
कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी भी इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि पूरे देश में हवा बदल गया है, भाजपा के खिलाफ लोग कमर कस चुके हैं, इसलिए अब उनका क्या निर्णय होगा, क्या करेंगे वो वो जाने, लेकिन हम इतना जानते हैं कि इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।
लेकिन अब सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन अब बीजेपी सवाल खड़ा कर रहा है कि कहीं अपने में समन्वय नहीं है और विपक्ष को एकजुट करने में लगे हुए हैं लोग।
हाँ, अरे ऐसा समन्वय है वो तो चुनाव परिणाम में न पता चलेगा कैसा समन्वय है। आदरणीय मांझी जी जो भी फैसला लेंगे उस पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। महागठबंधन के साथ रहते हैं बहुत अच्छा, नहीं रहते हैं तो भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
तो आपने सुना RJD के जो प्रवक्ता है मृत्युंजय जी, उनका साफ तौर पर कहना है कि जीतन राम मांझी महागठबंधन के साथ रहेंगे तो भी कोई फायदा नहीं है और नहीं भी रहेंगे तो कोई भी असर नहीं होने वाला है। यानी कि साफ तौर पर जिस तरह से जीतन राम मांझी ने आज जीतन राम मांझी के जो बेटे हैं संतोष सुमन, वो इस्तीफा दिए हैं, जिसके बाद जो राजनीतिक है वो काफ़ी गरमाई हुई। अब देखने वाली बात होगी कि जीतन राम मांझी क्या आगे स्टैंड लेते हैं। इस तमाम खबरों को news4nation के साथ नमस्कार।